हाई एव्रीवन वेलकम टो पकवान डेस पे इन हिंदी मैं आज अपने किचिन में बनानी जा रही हूं गोबी प्राठा जो कि पहुत ही टेस्टी होता है आप जरूर ड्राइ करें गोबी प्राठा बनाने के लिए सबसे पहले हम उसका डो तयार कर लेंगे डो तयार करने के लिए मैं यहां पर 200 गराम आटा ले ली हूँ वाटर कौटर टी इस्पून हम इसमें साल्ट एड करेंगे रिफाइंड ओयल हम लाश्ट में यूज़ करेंगे जब डो तयार हो जाएगा उसके बार तो हम इसमें साल्ट एड कर चुके हैं और साल्ट को अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे शाल्ट मिक्स हो चुका है हम नॉर्मल पानी ही ले रहे हैं इसे से हम डो अच्छी तरह से दयार कर लेंगे थोड़ा थोड़ा हम वाटर इसमें एड करेंगे जान रखके एक बार आप इसमें वाटर एड कर देंगे तो आपका डो खराब हो सकता है इस वाज़ों से हम इसमें वाटर थोड़ा सा बच गया है एक प्याला में अब हम इसमें टू टी स्पून रिफाइन और एड करेंगे और इसे अच्छी तरह फिर से हम डो में मिक्स कर देंगे और लाश्ट में एड करने से आपका जो भी पराठा आप बनाएंगे वो बिल्कुल सॉफ्ट बन हो चुका है अब हम इसे कवर करके वन साइड में रख देंगे ध्यान रहें पहले आप दो तयार करें उसके बाद ही गोभी का फिलिंग्स तयार करें तो हम यहां पर गोभी हाफ केजी लिए थे इसका वेस्ट पार्ट में निकाल दी हूं तो वेस्ट पार्ट निकालने के रख में बाद यह 500 ग्राम रह गया है इसे कडिकरस कर ली हूं वास में गुंगुने टे ने यह region край में पनाती हूं उसी टएम में सारे इंग्रेडेंस को आपको पताते जाती हूं फिलिंग्स तयार करेंगे उसके लिए हम एक पैल लिए है इसके फिलेम को हम ओन कर देंगे एड करेंगे रिफांड ओयल थ्री टेबल इस्पून ओयल को हीट होने देंगे ओयल हीट हो चुका है ओयल हीट होने के बाद हम इसे तड़का लगाएंगे पहले हम फ्लेम को लो कड़ लेंगे टाट करेंगे क्यूमिंग सेट कॉटरिटी इस्पून टू पीच हींग आड़ करेंगे और इसे अच्छी तरह हम चटकने देंगे वन पीस इसमें ओनियन आड़ करेंगे बारिक कड़ किया हुआ इसे हलका लाइट ब्राउन होने देंगे अब इसके फ्लेम को हम हाई कर लेंगे इसके फ्लेम को हम फिर से लो कर देंगे लो करनी के बाद हम इसमें ग्रेन चिली तीन से चार जो मैं कटकी हूँ बारिक कुसे आड़ कर दूंगे इसके बाद हम इसमें ऐड़ करेंगे धन्या पाउडर क्वाटर टी स्पून, रेट चिली पाउडर क्वाटर टी स्पून, गरम मसाला पाउडर क्वाटर टी स्पून, इसका लिंक में डिस्क्रिप्शन लिस्ट में दे दूंगे, आमचुर पाउडर क्वाटर टी स्पून, इसके बाद हम इसमें एड़ कर देंगे, जिंजर कार्लिक पेस्ट, 3 टेबले स्पून है ये, इसके बाद हम इसे मिक्स कर देंगे, मिक्स करने के बाद हम इसके फ्लेम को हाई कर लेंगे, हाई करने के बाद हम हाफ मिनट के लिए इसे अच्छी तरह से फून लेंगे, हाफ मि कि इसे अची तरह से मिकस कर लेंगे गोबी अची तरह मिकस हो चुका है जब तक कि इसका पानी खुस्क ना हो जाए, दो से तीन मिनट इसे हाई फ्लेम पे भूनते हुए हो गया है, और ये अच्छे तरह सौट भी हो चुका है, और इसका पानी खुस्क भी हो गया है, एड़ करेंगे कोरियंडर लेप्स, पिलिंग्स तयार हो चुका है, अब इसके फ्लेम को आफ कर देंगे, और इसे एक प्लेट पे निकालके हम ठंडा कर लेंगे, ठंडा करने के बाद ही इसका प्राठा बना नहीं तो आपका प्राठा अच्छा नहीं बनेगा, थोड़ा समय आठा का डश्ट ली हूँ, प्राठा बेलने के लिए, थोड़ा सा ओयल में निकालनी हूँ, सबसे पहले प्राठा बनाने के लिए हम डो का बाल्स बना लेंगे, थोड़ा सा हम आठा डश्ट करेंगे, और कुछ इस तरह से हम इसे फ्लाइट कर लेंगे, अब हम इसमें फिलिंग सैड करेंगे, मैं इसमें टूटी स्पून फिलिंग सैड कर चुकी अब इसे मैं डश्ट करके उसके बार फ्लैट कर लेंगे प्लैट करने से पहले हम फ्लेम को आउन कर देंगे कि तावा हमारा हीट हो जाए तावा को हीट होने देंगे पुड़ा हलके हाथों से आप इसे flat करें नहीं तो ये फट सकता है प्राठा एच्छी तरह flat हो चुका है और टावा भी hit हो चुका है अब हम इसे इस पे add कर देंगे इस पे add करने के बाद हलका सा जब one side सिख जाए तो हम इसका side change कर देंगे दूसरे साइड भी इसी तरह सिखने देंगे बीच पीच में हम चेक करते रहें आप देख सकते हैं इसका वन साइड अच्छी तरह से सिख चुका है अब ये ओल लगाने के लिए तयार है अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा ओल लगा कर हम आप चाहे तो ज़्यादा भी लगा सकते हैं लेकिन हम थोड़ा थोड़ा ओल लगा कर इसे अच्छी तरह से सिख लेंगे इसी तरह हम सारी प्राड़ा बना लेंगे कर्मकरम गोबी का प्राड़ा बनके रेडियो हो चुका है आप देख सकते हैं कितना यमी और टेश्टी बना है आप इसे जरूर ट्राइ करें आपको भी पसंद आएगा अगर आप लोगों को हमारी वीडियो पसंद आए तो प्लीज इसे लाइक करने ना भूले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें ताके लेटेश्ट वीडियो आपको जल से जल मिल सकें शेयर करें कॉमेंट करके फीडबैक देना ना भूले फ्रेंड्स ताके हम आप लोगों के लिए ऐसे ही नही नही रेस्पी लेकर आती रहूं आप मुझे फॉलो कर सकते हैं फेस्बूक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पे मैं वाहा पे भी अभिला बनूँ थैंक्स पर वाजिंग, बाबाई